हेलो स्टूडेंट्स, अब इस वीडियो में हम लोग पढ़ते हैं यार method of solving quadratic equation, ठीक है। और जिसका कि पहला मेथड है यार Factorization Method. तो इसमें यार कुछ भी नया कुछ भी नहीं है, ये हम लोग क्लास एट से पढ़ते आ रहे हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं मिडिल टर्म स्प्लिट करना, वही है यार Factorization Method, वही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यार हम लोग ये सारा क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो अब देखो स्टार्टिंग के जो कुछ क्वेश्चन है, मतलब इस टॉपिक में सीधा यार क्वेश्चन से एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने वाला कुछ नहीं है, बस डिफरेंट वैरायटीज के क्वेश्चन हम लोग इसमें सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखो स्टार्टिंग का जो कुछ क्वेश्चन, ये NCERT बुक का क्वेश्चन है, और NCERT बुक में अगर देखोगे तो एक्सरसाइज 4.2 है, और 4.2 के पहले के एग्जाम्पल में यार ये तीन क्वेश्चन दे रखा है, तो ये सारा भी सॉल्व करेंगे। और इसके अलावा यार और भी बहुत डिफरेंट वेराइटीज के क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो अगर तुम आर एस अग्रवाल बुक में देखोगे तो यार इस टाइप का क्वेश्चन दे रखा है, और इस टाइप के क्वेश्चन ऑलरेडी पास्ट में तुम प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखोगे, वो भी मैं ऐप में अपलोड कर दूंगा, और ऐप का लिंक है डिस्क्रिप्शन में। ये प्रीवियस ईयर पेपर तुम इसको देखना, इस टाइप के यार बहुत सारे क्वेश्चन पास्ट में प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, और इस टाइप का एक भी क्वेश्चन NCERT बुक में नहीं दे रखा है, ठीक है। तो जो भी यार स्टूडेंट बोलता है ना कि सिर्फ NCERT काफ़ी है, तो भाई देख लो तुम काफ़ी है कि नहीं है। अब तुम्हें लगता है कि यार तुम इस टाइप का क्वेश्चन समझने के बाद, इस टाइप का क्वेश्चन समझने के बाद अगर तुम इस टाइप का क्वेश्चन खुद से बना लोगे तो भाई NCERT काफ़ी है, ट्राई करके देख लो, ठीक है। तो इस वीडियो को, इसका तुम वीडियो मत देखना, और तुमने अगर सिर्फ ये वाला पार्ट पढ़ रखा है या ये तुम्हें आता है, ठीक है, तो तुम इसके बेसिस में देखो तुम ये सारा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे कि नहीं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट होगा हमारे लिए, ठीक है। एंड I hope कि मैं ये होप करता हूँ कि यार इस टाइप का ये जो बेसिक है, इस टाइप का क्वेश्चन यार सबको आता होगा, इस टाइप के क्वेश्चन में किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होता होगा। लेकिन फिर भी इस वीडियो में इस वीडियो में यार हम लोग ये सारा क्वेश्चन करने वाले हैं। तो जिस भी स्टूडेंट को ये सब बेसिक क्लियर है तो वो बच्चा इस वीडियो को स्किप कर सकता है। एंड I request कि जो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से यार तुम ये सारा देख लेना, मतलब यहाँ से क्या देख लेना है, मतलब यहाँ पे ऑलरेडी मैंने पीडीएफ दे दिया है, मैं ये सारा करवा ले करवाने वाला हूँ। जो तुम्हें आता है वो वाला पार्ट स्किप कर देना, जो नहीं आता वो यहाँ पे देख लेना, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो Factorization Method, ठीक है, तो इसको एकदम बेसिक से स्टार्ट करते हैं यार। पहला क्वेश्चन देखो क्लास एट में इस टाइप का यार भरा हुआ था क्वेश्चन, एक पूरी इसके ऊपर एक्सरसाइज थी मिडिल टर्म स्प्लिट करने के ऊपर। तो फिर एक बार फिर से यहाँ पे देखो ये दे रखा है। अब तुम देखो NCERT का तुम लेवल देख लो यार कि किस टाइप के क्वेश्चन दिया जाता है NCERT बुक में, ठीक है। मतलब ये जो क्लास एट के बुक में भी तुम्हें मिल जाएगा वो यहाँ पे क्लास टेन में दे रखा है, ठीक है। Two x square minus five x plus three is equal to zero. देखो तो चलो यार NCERT के स्टाइल से ही बताते हैं एकदम। हाँ भाई देखो तो इस टाइप का जो क्वेश्चन है इसको हम लोग कैसे करेंगे।
मिडिल टर्म को स्प्लिट करो। Factorization Method मतलब इसको दो, Factorization Method का मतलब हुआ कि इसको ब्रैकेट में कन्वर्ट करो, दो ब्रैकेट में या जितने ब्रैकेट में ही कन्वर्ट हो सकता है इसको ब्रैकेट में कन्वर्ट करो, फैक्टर बनाओ, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग करते हैं middle term split. Middle term split के लिए करना क्या होता है, हमें दो नंबर ऐसा चाहिए, दो नंबर ऐसा चाहिए कि भाई प्लस माइनस करने पे तो यही वाला आ जाना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पे इस नंबर को हमें दो पार्ट में तोड़ना है, ठीक है। दो नंबर ऐसा सोचना है कि उन दोनों को प्लस माइनस करें तो वापस से यही नंबर आ जाए, और इन दोनों नंबर को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो ये किसके बराबर आना चाहिए, एसी के बराबर, ठीक है। एसी बोलने का मतलब ये हो गया ए और ये हो गया सी, ये होता है बी। ए और सी को मल्टीप्लाई कर लो तो थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, इसको साइड में लिख लो। यानी अब हमें दो नंबर ऐसा सोचना है कि प्लस माइनस करने पे तो ये आ जाए फाइव और उन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाए सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग मिडिल टर्म स्प्लिट करते वक्त दो नंबर सोचते वक्त थोड़ी देर के लिए इस प्लस माइनस को मतलब ये इग्नोर करते। देखो तो हम लोग दो नंबर चाहिए कि प्लस माइनस करने पे माइनस फाइव आना चाहिए, तो हमने देखा कि माइनस थ्री और minus two, two x square minus three x minus two x plus three is equal to zero. Minus three और माइनस टू से वापस मिलके बन जाएगा माइनस फाइव, ठीक है। तो ये हो गया, तो ठीक है, अब ये हो गया। अब इसके बाद इन दोनों में कॉमन देखो और इन दोनों में कॉमन देखो कि क्या है, ठीक है। तो अगर हम इन दोनों में कॉमन देखते हैं तो सिर्फ x कॉमन दिख रहा है, यहाँ पे बच गया टू एक्स माइनस थ्री। और हम इन दोनों में कॉमन देखें तो कुछ भी कॉमन नहीं है, यहाँ पे माइनस है तो हम यहाँ पे ले लेते हैं माइनस वन। और जब भी तुम ब्रैकेट के बाहर यहाँ माइनस लिख दोगे तो अंदर वाला साइन चेंज करना मत भूलना। तो टू एक्स में से माइनस वन बाहर आ गया, यहाँ पे बचा टू एक्स, ये प्लस का साइन हो जाएगा माइनस, और थ्री में से माइनस बाहर आ चुका है, यहाँ पे हो गया minus three is equal to zero. तो एक ब्रैकेट में आ गया टू एक्स माइनस थ्री और एक ब्रैकेट में आ जाएगा x minus one is equal to zero, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, two x minus three is equal to zero और x minus one is equal to zero. यहाँ से आ गया एक्स का वैल्यू थ्री बाई टू और यहाँ से आ जाएगा एक्स का वैल्यू वन। तो यही आ गया यार एक्स का दो वैल्यू, यही फाइंड करना। इसी को बोलते हैं यार Factorization Method, और इसी को बोलो मिडिल टर्म स्प्लिट बोलो, Factorization Method बोलो, जो बोलना है बोलो। अच्छा, अब एक चीज़ तुम यहाँ पे नोट करो, यहाँ पे एक चीज़ और नोट करो, इसको हम ऐसे भी कर सकते थे, two x square minus six x plus x plus three is equal to, ऐसे भी लिख सकते थे ना। देखो minus six x plus x, minus six x plus x करने पे भी माइनस फाइव एक्स आ रहा है, और सिक्स इंटू वन इसको भी मल्टीप्लाई करने पे सिक्स आ रहा है। लेकिन ये क्वेश्चन आगे इस तरीके से सॉल्व नहीं होगा, ऐसे प्रोसीड नहीं होगा। क्यों? तुम अगर ऐसे आगे प्रोसीड करोगे तो उससे पहले देख लो, पूरे में माइनस का साइन सिर्फ हमें एक बार दिख रहा है तो ये आगे सॉल्व होगा ही नहीं। इसका मतलब ये जो हमने मिडिल टर्म स्प्लिट करके लिखा, ये हमने मिडिल टर्म स्प्लिट गलत किया है। एक बार फिर से सुनो, तुम जो भी मिडिल टर्म स्प्लिट कर रहे हो, मिडिल टर्म स्प्लिट करने के बाद इस चारों टर्म में अगर माइनस का sign odd number of times हो जाता है, इसका मतलब तुमने मिडिल टर्म स्प्लिट सही नहीं किया। देखो यहाँ पे माइनस का साइन एक ही बार आ रहा है तो ये मिडिल टर्म स्प्लिट सही नहीं हुआ है, ठीक है। तो अगर तुम पहले इस तरीके से लिख देते तो ये गलत हो जाता, फिर तुम दूसरा तरीका सोचते और तुम फिर इसको इस तरीके से करते। देखो यहाँ पे क्या प्रॉब्लम होगा, तुम बोलोगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखो तो अगर यहाँ टू कॉमन लेते हैं, टू एक्स कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पर बचा एक्स माइनस थ्री और यहाँ पे फिर एक्स प्लस थ्री है, तो प्लस वन कॉमन लेंगे तो x plus three is equal to zero. अब आगे बनेगा ही नहीं। देखो यहाँ पे है एक्स माइनस थ्री है, यहाँ पे है एक्स प्लस थ्री, तो ये आगे और नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये गड़बड़ है यार। तो इस बात का ध्यान रखना, जब भी तुम मिडिल टर्म स्प्लिट कर रहे हो, मिडिल टर्म स्प्लिट करने के बाद ये चार टर्म में कन्वर्ट हो जाएगा और इस चार टर्म में माइनस का साइन या तो नहीं होना चाहिए, और अगर माइनस का साइन आ रहा है तो इवन नंबर ऑफ टाइम्स होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो माइनस का साइन दो बार है, यानी हमने मिडिल टर्म स्प्लिट सही किया है, ठीक है। तो ये हो गया, बस इसमें यार इतना ही है, समझाने लायक कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग इस वीडियो में ये सारा क्वेश्चन करेंगे। तो अगर तुम्हें ये आता है तो तुम स्किप करके सीधा आगे बढ़ सकते हो नेक्स्ट वीडियो पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो यार, क्योंकि NCERT का आया तो NCERT का सारा कर लेते हैं। अगला है सिक्स एक्स स्क्वायर, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, फटाफट कर देंगे। Minus two is equal to zero. तो अब देखो सिक्स टू जा ट्वेल्व, इसको लिख लो साइड में ट्वेल्व। दो नंबर ऐसा सोचो कि प्लस माइनस करने पे तो माइनस वन आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व। तो six x square minus four x plus three x minus two is equal to zero, minus four plus three करोगे माइनस वन आ जाएगा। और पूरे में देखो माइनस का साइन दो बार है, यानी हमने मिडिल टर्म स्प्लिट सही किया है, ठीक है। अब इन दोनों में कॉमन देखो तो इसमें से कॉमन आ जाएगा टू एक्स, तो यहाँ बच गया थ्री एक्स माइनस टू, और यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं है, मतलब वन है यार, जिसका कुछ नहीं होता है उसका वन होता है, ठीक है। तो वन कॉमन आ गया तो three x minus two is equal to zero. इसके बाद टू एक्स प्लस वन आ गया एक ब्रैकेट में और थ्री एक्स माइनस टू आ गया एक ब्रैकेट में इज इक्वल टू जीरो। तो ये हो जाएगा two x plus one is equal to zero और three x minus two is equal to zero. तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा माइनस वन बाई टू और यहाँ से एक्स का वैल्यू आ गया टू बाई थ्री, बस इतना ही था। इसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रूट वाला। कुछ बच्चों को यार रूट वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा डर लगता है, तो यार ऐसा कुछ भी नहीं है, जैसे नॉर्मल क्वेश्चन हम लोग अभी तक बनाते हैं वैसा ही है। हाँ, अगर तुम्हें प्रॉब्लम होती है तो इसका रीज़न ये है कि तुमने यार जूनियर क्लासेस में इस टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं किए होंगे, ठीक है। पूरी एक डेडिकेटेड एक्सरसाइज थी यार इसके ऊपर, सिर्फ मिडिल टर्म स्प्लिट करने के ऊपर। तो three x square minus two root six x plus two is equal to zero. देखो दो नंबर हमें ऐसा सोचना है कि प्लस माइनस करने पे तो ये आ जाए माइनस टू रूट सिक्स और मल्टीप्लाई करने पे क्या आना चाहिए थ्री टू जा सिक्स। इसको लिख लो, ए और सी को मल्टीप्लाई करके तुम साइड में लिख लो, ठीक है। तो अब देखो क्या हो जाएगा, three x square minus root six x minus root six x plus two is equal to zero. देखो अगर बीच वाला ये जो टर्म है इसमें अगर रूट सिंबल इन्वॉल्व है, ठीक है ना, तो जब तुम उसको दो पार्ट में ब्रेक करोगे तो उस दोनों पार्ट में भी वो रूट वाला सिंबल आएगा, वो रूट वाला सिंबल कहीं नहीं जाएगा, ठीक है।
तो माइनस वन रूट सिक्स और माइनस वन रूट सिक्स मिलके बन जाएगा माइनस टू रूट सिक्स, और रूट सिक्स और रूट सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा सिक्स, और पूरे में माइनस का साइन दो बार है, यानी हमने सब कुछ सही किया है। अब इन दोनों में कॉमन लो, तो अब कुछ स्टूडेंट्स को यार यहाँ पे प्रॉब्लम होती है कि रूट वाले में कॉमन कैसे ले, तो इसका तरीका है, ये चीज़ समझाया जा सकता है अगर किसी को नहीं आता है तो। देखो रूट सिक्स है, इसका मतलब क्या है, रूट सिक्स का मतलब है ये root two into root three, ठीक है। तुम बोलोगे यार यहाँ तो रूट दिख रहा है और इन दोनों में कॉमन लेना है, यहाँ पे रूट नहीं दिख रहा है, तो देखो दिख कैसे नहीं रहा है, ठीक से देखो, तो ये थ्री है, थ्री का मतलब क्या हुआ, इस थ्री का मतलब क्या है, थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, root three into root three लिख सकते हैं कि नहीं। इस थ्री का मतलब हो गया दो बार रूट थ्री, तो यहाँ पे दो बार रूट थ्री है और यहाँ पे एक बार रूट थ्री है। देखो रूट सिक्स के अंदर भी एक बार रूट थ्री है और थ्री के अंदर भी एक बार रूट थ्री है, तो रूट थ्री कॉमन आ जाएगा, ठीक है। तो रूट थ्री कॉमन आ गया, तो रूट थ्री कॉमन आ गया, थ्री के अंदर क्या था, दो बार रूट थ्री था, एक बार कॉमन आ गया तो क्या बचा, एक बार रूट थ्री बच गया, तो यहाँ पे रूट थ्री बच गया और ये एक्स एक्स भी आ गया, रूट थ्री एक्स कॉमन बाहर निकल गया, तो यहाँ पे एक्स आ जाएगा माइनस रूट सिक्स में से रूट थ्री बाहर आ गया, रूट टू बचा, ठीक है। और इन दोनों में देखो रूट सिक्स है, यहाँ टू है, तो टू के अंदर रूट टू छुपा हुआ है और रूट सिक्स के अंदर भी रूट टू छुपा हुआ है, तो माइनस रूट टू कॉमन आ गया, तो यहाँ पे बच गया रूट थ्री एक्स, और टू के अंदर दो बार रूट टू था, एक बार बाहर आ गया तो एक बार बच गया plus root two equal to zero, ठीक है। इसके बाद देखो root three x minus root two और रूट थ्री एक्स, अच्छा ये हमने ब्रैकेट के बाद यहाँ माइनस लिख लिया, बताओ तो ये अंदर वाला साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है। इसमें अगर तुम मिस्टेक भी करोगे तो तुरंत तुम्हारी मिस्टेक तुम खुद ही आइडेंटिफाई कर लोगे, अच्छा ये मेरे से छूट गया। अब ये वाला ब्रैकेट कॉमन आ गया, तो root three x minus root two आ गया बाहर एक ब्रैकेट में, और root three x minus root two आ गया दूसरे ब्रैकेट में इज इक्वल टू जीरो। दोनों ब्रैकेट एक जैसा हो गया यार, तो root three x minus root two is equal to zero और root three x minus root two is equal to zero, तो x is equal to root two by root three और यहाँ भी x is equal to root two by root three. X का दोनों वैल्यू सेम आ गया। किसी को पता है बताओ x का दोनों वैल्यू सेम कब आता है? तो ये हम लोग आगे पढ़ेंगे यार नेचर ऑफ रूट में, ठीक है। x का दोनों वैल्यू देखो सेम आ गया, तो ऐसा इससे क्या कंक्लूजन निकल रहा है कि जब इसका डिस्क्रिमिनेंट होगा वो किसके बराबर होगा, d is equal to zero. अभी आगे नेक्स्ट आने वाले टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो अभी हमने किया दो तीन क्वेश्चन, ये था एक्सरसाइज 4.2 के एग्जाम्पल में ये तीनों क्वेश्चन दे रखा था। अब ये 4.2 का पहला जो एक्सरसाइज का क्वेश्चन है उसमें दे रखा है। देखो तो फटाफट यहाँ पे यार मैंने कोई नंबरिंग नहीं डाला क्योंकि स्टार्टिंग में मेरे से छूट गया था, फिर बाद में मैंने यहाँ पे सोचा कि चलो ये वाला क्वेश्चन भी ऐड कर दो। स्टार्टिंग में मैंने ऐड नहीं किया था क्योंकि बोला था यार इतना बेसिक है क्या इसको ऐड किया जाए, तो हटाओ। फिर बाद में बोला जब NCERT का हम सारा डाल ही रहे हैं तो इसको भी डाल दो, ठीक है। फिर देखो ये वाला question, x square minus three x minus ten is equal to zero, middle term split करेंगे, x square minus five x plus two x minus ten is equal to zero, ठीक है।
तो यहाँ पे x कॉमन आ गया तो x माइनस फाइव और प्लस टू कॉमन आ जाएगा, x minus five is equal to zero, x minus five आ गया एक ब्रैकेट में और x प्लस टू आ गया एक ब्रैकेट में इज इक्वल टू जीरो, फिर ये हो जाएगा x minus five is equal to zero और x plus two is equal to zero, यहाँ से x is equal to five और यहाँ से x is equal to minus two. Simple है यार, काफ़ी सिंपल, ठीक है। तो अब इस टाइप का क्वेश्चन, इसी का सेकंड ये वाला क्वेश्चन हम लोग स्किप कर रहे हैं, खुद से बना लेना, इसको भी खुद से बना लेना। ये देखो रूट वाला क्वेश्चन मैं यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ, ठीक है। Root two x square plus seven x plus five root two is equal to zero, ठीक है। देखो रूट टू वाला, अगेन इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई कर लो, root two into five root two, तो ये बन जाएगा टेन, ठीक है। अब हमें दो नंबर ऐसा चाहिए कि प्लस माइनस करने पे तो सेवन आ जाए, मल्टीप्लाई करने पे टेन, तो दिख रहा है सिंपल है यार ये तो। Root two x square plus two x plus five x plus five root two is equal to zero. अच्छा, अब यहाँ भी कोई स्टूडेंट ये सोच सकता है कि इसमें से किसको पहले लिखना रहता है किसको बाद में। जैसे सेवन को हमने ब्रेक किया ना टू और फाइव में, तो तुम किसी को भी पहले लिखो किसी को भी बाद में लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, प्लस और माइनस का जब साइन रहे तो साइन को सही तरीके से लिखना, ठीक है। कोई कौन सा पहले बाद में लिख रहे हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब इन दोनों में कॉमन निकालो, तो इस टू के अंदर दो बार रूट टू छुपा हुआ है और एक रूट टू ये रहा, तो रूट टू कॉमन आ जाएगा, रूट टू एक्स कॉमन आ गया, यहाँ पे बचा एक्स प्लस इस टू में से एक बार रूट टू बाहर चला गया तो एक बार रूट टू बच गया, प्लस फाइव कॉमन आ गया, यहाँ पे बचा x plus root two is equal to zero, तो x प्लस रूट टू आ गया एक डिब्बे में और root two x plus five आ गया एक डिब्बे में इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। यहाँ से x plus root two is equal to zero और root two x plus five is equal to zero, x is equal to minus root two और x is equal to minus five by root two, ठीक है। इसके बाद देखो ये वाला क्वेश्चन फ्रैक्शन आ गया, इससे कोई दिक्कत नहीं है। Two x square minus x plus one by eight is equal to zero, पहले एलसीएम ले लो, एलसीएम लोगे तो ये हो जाएगा sixteen x square minus eight x plus one by eight is equal to zero, फिर एट को हटा दोगे, sixteen x square minus eight x plus one is equal to zero, और इसके बाद यार जैसे सॉल्व करते हो वैसे सॉल्व कर लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यार नेक्स्ट। तो अब ये सारे कुछ और क्वेश्चन है जो कि NCERT बुक से नहीं है, तो इस वीडियो में यार हम लोग यहाँ तक करेंगे, इसके बाद से नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Root three x square plus ten x minus eight root three is equal to zero, ठीक है। देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो eight root three into root three ये बन जाएगा चौबीस, ठीक है। ये जो हम लोग नंबर लिख रहे हैं तो यहाँ पे नंबर लिखते वक्त हम इस माइनस का ध्यान नहीं देंगे, ठीक है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, उसका हम लोग आगे ध्यान रखते हैं। ये आ गया चौबीस, यहाँ पे सिर्फ हम नंबर पे फोकस कर रहे हैं। तो दो नंबर ऐसा सोचो कि टेन को ब्रेक करो तो रूट थ्री एक्स स्क्वायर की चौबीस आ जाए मल्टीप्लाई करने पे, तो छः और चार दस, ठीक है। Six x plus four x minus eight root three is equal to zero, छः और चार दस हो गया और छः इंटू चार चौबीस हो गया। लेकिन ये गलत है यार, ये गलत क्यों है? क्योंकि मैंने इसको मिडिल टर्म ब्रेक तो कर दिया, लेकिन तुम पूरे में देखो माइनस का साइन सिर्फ एक बार है, माइनस का साइन या तो दो बार होना चाहिए या तो होना ही नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये मिडिल टर्म स्प्लिट गलत हुआ है। फिर से सोचो, तो फिर से सोचते हैं, root three x square plus twelve x minus two x minus eight root three is equal to zero. देखो बारह में से दो जाएगा दस आ जाएगा, और बारह इंटू दो करेंगे चौबीस आ जाएगा, ठीक है। तो हो गया, और माइनस का साइन दो बार है यानी सही है। अब इन दोनों में कॉमन निकालो तो रूट थ्री यहाँ दिख रहा है, बोलोगे इसमें रूट थ्री नहीं दिख रहा है, तो जब भी ऐसा हो कि रूट थ्री नहीं दिखे तो तुम एक काम करो, रफ वर्क करो। ट्वेल्व को क्या लिख सकते हैं, फोर इंटू थ्री, और इस थ्री को क्या लिख सकते हैं, फोर इंटू इस थ्री को root three into root three, यानी ट्वेल्व के अंदर क्या है, दो बार रूट थ्री छुपा हुआ है, ठीक है। तो अगर हम लोग एक रूट थ्री कॉमन ले लेंगे तो ट्वेल्व के प्लेस पे क्या बच जाएगा, फोर रूट थ्री बचेगा, ठीक है। तो रूट थ्री हमने कॉमन ले लिया और एक्स भी कॉमन ले लिया, तो यहाँ तो बचा सिर्फ एक्स प्लस ट्वेल्व में से रूट थ्री बाहर निकल गया तो क्या बच गया, फोर रूट थ्री, ठीक है, और माइनस टू आ गया तो यहाँ पे बच गया एक्स, ये माइनस अब हो जाएगा प्लस एट में से टू बाहर चला गया तो ये हो गया four root three is equal to zero, ठीक है। तो x plus four root three आ जाएगा एक ब्रैकेट में, x plus four root three और root three x minus two is equal to zero, ये हो गया x plus four root three is equal to zero और root three x minus two is equal to zero. तो यहाँ से एक्स का वैल्यू आ गया माइनस फोर रूट थ्री और यहाँ से एक्स का वैल्यू हो जाएगा टू अपॉन रूट थ्री, ये आ गया एक्स का दो वैल्यू, ठीक है। तो एक और देखो next question number six, three root seven x square plus four x minus root seven is equal to zero. यहाँ पे root seven into root seven, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो सेवन थ्री या ट्वेंटी वन, ये आ गया मल्टीप्लाई करने पे ट्वेंटी वन। तो अब इसको ब्रेक करो, three root seven x square plus seven x minus three x minus root seven is equal to zero, seven minus three four हो जाएगा और सेवन इंटू थ्री ट्वेंटी वन आ जाएगा, ठीक है। पूरे में माइनस का साइन दो बार है यानी सब कुछ सही है। इन दोनों में कॉमन ले लो तो रूट सेवन यहाँ भी दिख रहा है और रूट सेवन इसके अंदर भी छुपा हुआ है। तो अगर रूट सेवन हम बाहर ले लें रूट सेवन एक्स, तो यहाँ पे बचेगा थ्री एक्स, बीच में प्लस का साइन, इस सेवन में से रूट सेवन बाहर चला गया तो बच जाएगा रूट सेवन, ठीक है। माइनस इसमें कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है तो सिर्फ माइनस आ गया, तो यहाँ पे बचेगा थ्री एक्स और plus root seven is equal to zero, ठीक है। तो three x plus root seven आ गया एक ब्रैकेट में और root seven x minus one आ गया एक ब्रैकेट में। तो three x plus root seven is equal to zero और root seven x minus one is equal to zero, ठीक है। फिर हो जाएगा x is equal to minus root seven by three और यहाँ हो गया x is equal to one by root seven, ठीक है। तो ये हो गया यार एक्स का वैल्यू, ठीक है। तो सिंपल था यार। तो एक क्वेश्चन तुम्हारे लिए होमवर्क, ये वाला तुम खुद से कर लेना। और इसके बाद जो नेक्स्ट हम लोग करने वाले हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन से लेके, ठीक है। देखो।
क्वेश्चन नंबर टेन से लेके यहाँ तक सिक्सटीन तक, टेन से लेके सिक्सटीन तक इस बार के सिलेबस से रिमूव हो गया है, ठीक है। क्योंकि देखो ये डायरेक्ट Quadratic Equation नहीं दिया हुआ है, हमें यहाँ पे जो सॉल्व करके एक्स का वैल्यू निकालना है, पहले तुम इसको रीअरेंज करोगे, सिंप्लीफाई करोगे, तब ये क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट होगा और उसके बाद हमें एक्स का वैल्यू निकालना है। तो इस टाइप का जो पार्ट है, क्योंकि ये ये किस कैटेगरी के अंदर आता है, इक्वेशन रिड्यूसेबल टू क्वाड्रेटिक, तो ये इस बार के सिलेबस से रिमूव हो गया है, ठीक है। तो लेकिन हम लोग यहाँ पे इसको कर लेते हैं, ठीक है। जो बच्चा करना चाहता है वो कर सकता है, जो बच्चा स्किप करना चाहता है वो स्किप कर देना, ठीक है। हाँ, उसके बाद यहाँ से यार क्वेश्चन नंबर सेवनटीन से लेके इसके आगे का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मिस मत करना, ठीक है। चलो बाय बाय, इस वीडियो में इतना ही। अच्छा लगता है तो यार कमेंट करके ज़रूर से बताना, और ठीक है, और ये सारा पीडीएफ ऐप में मैंने अपलोड कर दिया, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डाउनलोड करके तुम चेक कर सकते हो। चलो बाय बाय।